मोधी सरकार दवरा फैलाया गया भरम जाल ना देश शेवा हो सकता और नहीं राश्ट्र भक्ती चीनी घुसपेट के बारे भरम जाल की इस थीती के स्पस्ट तथे इस प्रकार हैं जो मोधी सरकार के वी प्रीतार तक बयानों की जूट को जग जाहिर करते हैं पहला उन्निस जून दो हजार बीस को प्रदानमंत्री शिरी नरेंद्र मोधी जी ने सरव दलिय बैठक में कहा की एनाय कोट ने तो हमारी सीमा में कोई घुसा है ने कोई घुसा हुआ है नहीं हमारी पोस्ट किसी दूसरे के कबजे में है फिर 26 जून दो हजार बीस की शाम को ही चीन में भारत के राजदूत ने भारत की एक न्यूज एजनसी को बयान देते हुए कहा की चीन अपनी जिम्मेदारी समझ लाइन ओएक्च्वल कंट्रोल में चीनी चीन की तरफ अपनी सीमा में पीछे हट जाए इसके बाद 17 जून 2020 को विदेश मंत्री डॉक्टर S.J. शंकर ने लिखित तौर से स्विकार किया के चीन ने गलवान धाटी में लाइन ओफ एक्च्वल कंट्रोल के पार भारतिये शेत्र में कबजा कर रखा है 20 जून वे 25 जून 2020 को विदेश मंत्राले ने दो अलग अलग लिखित बयानों में ये स्विकार किया के चीन ने मैं और जून 2020 में भारतिये सीमा में घुसपैट की है और अब 17 और 18 जुलाई 2020 को रक्षा मंत्री शिरी राजनाद सिंग के दोरे के बाद 17 जुलाई 2020 की शाम को उन्होंने एक संसनी खेज और आश्चर ये चकित ट्वीट किया और कहा की जो कुछ भी अब तक बादचीत की प्रगती हुई है उससे मामला हल होना चाहिए और देखिए फिर आगे क्या कहते हैं और कहां तक हल होगा इसकी गारेंटी नहीं दे सकता